नमस्कार दोस्तों, जेके सक्सेस पॉइंट के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो डियर फ्रेंड्स, अभी अभी एनसीएल की तरफ से एक बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है वो निकल कर आ रही है। तो इसमें हम देखते हैं कि ये एनसीएल का ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसमें आप देख सकते हैं छः बारह दो हज़ार बीस की डेट का एनसीएल वेबसाइट पर हम अभी हैं। तो इसमें हम जब कैरियर वाले सेक्शन में आते हैं, नीचे जब भर्ती वाले सेक्शन पर क्लिक करते हैं तो इसमें हमें दो नोटिस है वो अभी दिखाई पड़ते हैं। तो इसमें हमें बताया गया है कि जो स्टेचरी पोस्ट और माइन, माइनिंग सिक्योर वाली जो पोस्ट थी, सॉरी जो पैरामेडिकल कैटेगरी और जो स्टेशनरी पोस्ट में जो माइनिंग सिरदार वाली जो वैकेंसीज के लिए एग्जाम हुआ था अभी हाल ही में, तो उनका जो रिजल्ट है वो इन्होंने जारी कर दिया है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किन किन स्टूडेंट्स को बुलाया है, इन सभी डिटेल के बारे में इन्होंने अधिसूचना है वो जारी कर दी है। तो हम इन सबको देखते हैं कि इसमें क्या क्या बताया गया है। तो इन नोटिस को हम सबसे पहले डाउनलोड करते हैं, फिर आपको बताते हैं पूरी डिटेल क्या बताया गया है इसमें। तो ये देख सकते हैं हमने नोटिस है डाउनलोड कर लिया है। तो इसमें बताया गया है कि जो माइनिंग सिरदार और जो सर्वाइवर और स्टाफ की जो भी वैकेंसीज के लिए जो एग्जाम हुआ था उसमें जो प्रोविजनली शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट की जो लिस्ट थी वो इन्होंने जारी कर दिया है कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए किन किन कैंडिडेट को बुलाया है, इन सभी की जो लिस्ट है वो इन्होंने जारी कर दिया है। इस नोटिस में आपको बताया गया है। तो आप नोटिस को देख सकते हैं। ये नोटिस के लिए वेन्यू दिया गया है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो कहाँ पर होगा, वो होगा चौदह बारह दो हज़ार से लेकर अठारह बारह दो हज़ार बीस के बीच में ये आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, ये होगा सुबह नौ से लेकर छः बजे के समय के अंतराल में ये नोटिफ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा। और इसका वेन्यू है वो भी दिया गया है कि officers club NCL headquarter Singrauli Madhya Pradesh में ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है ये होगा। और इसमें बताया गया है कि candidate are further advise to go through the concerned unemployment notification once again and they must access their eligibility for the post applied. They should also understand that they fulfill the eligibility criteria as prescribed in the unemployment notification as on चौबीस तीन दो हज़ार बीस। मतलब आप अपना नोटिफिकेशन है वो दोबारा से रीड कर लिए और आप तभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जब जाएं तब आप फुली उसके लिए एलिजिबल हो। आप इसमें नीचे देख सकते हैं, इसमें कैंडिडेट के लिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो कौन कौन से ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स है वो आपको लेकर जाने हैं। पोस्ट ऑफ माइनिंग सिरदार के लिए डॉक्यूमेंट मिनिमम क्वालिफिकेशन है, उसमें ओरिजिनल जो टेंथ की मार्कशीट है वो आपको लेकर जानी है। वैलिड माइनिंग सिरदार का जो सर्टिफिकेट है वो आपको लेकर जाना है, डीजीएमएस द्वारा कोल माइंस के द्वारा जारी हुआ। वैलिड गैस ट्रेनिंग सर्टिफिकेट होना चाहिए, वैलिड फर्स्ट एड सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए। और आगे इसमें और भी डिटेल बताई गई है, आप इनको देख सकते हैं कि मैं दसवीं पास और साथ में आपको माइनिंग में डिप्लोमा होना चाहिए थ्री इयर्स का, तो उसका भी सर्टिफिकेट होना चाहिए। वैलिड ओवरमैन का सर्टिफिकेट होना चाहिए आपके पास, गैस टेस्टिंग का सर्टिफिकेट होना चाहिए और फर्स्ट एड का भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। साथ में आपके पास कोई ओरिजिनल आईडी है like Aadhaar card, PAN card, driving licence, voter ID, government of India के द्वारा जारी की गई जो भी ओरिजिनल आईडी है वो भी आपके पास होनी चाहिए।
Original and valid caste certificate भी आपके पास होना चाहिए कि आप कौन सी कास्ट से बिलोंग करते हैं, एस सी, एस टी या OBC non creamy layer candidate या ईडब्ल्यूएस जो कैंडिडेट है उनके पास कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए, ओरिजिनल होना चाहिए। और ओरिजिनल एक्स सर्विसमैन का सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए अगर आपके लिए लागू होता है तो। आगे बताया गया इसमें original valid domicile certificate for the candidate of state of Jammu and Kashmir and prescribed formats. और इसमें जो मूल निवास प्रमाण पत्र है वो भी चाहिएगा जम्मू और कश्मीर के जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए। साथ में डिफरेंटली एबल्ड जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है उनका जो सर्टिफिकेट है वो भी अभी इसमें ज़रूरी है, आपको ले जाना पड़ेगा अगर आप अप्लाई हैं तो उसके लिए। Candidate shall have produce no objection certificate, अगर कोई कोई सर्विस से रिटायर स्टूडेंट्स है तो उसको भी नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। Candidate shall have bring two sets of self attested photocopies all above documents, और कैंडिडेट्स को इन सभी डॉक्यूमेंट्स की दो दो कॉपी होनी चाहिए, वो भी सेल्फ अटेस्टेड होनी चाहिए। Six set of recent passport size photographs, और छः आपके पास पासपोर्ट साइज फोटो होनी चाहिए सेल्फ अटेस्टेड हुई हुई। आगे इसी प्रकार से इसमें सर्वेयर है उसके लिए बताया गया है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने, ये आप सभी रीड कर सकते हैं। नोटिफिकेशन है ये रिजल्ट का, या आप ऑफिशियल साइट पर भी जाकर देख सकते हैं, और हम इसका जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है हमारा उस पर भी इसको डाल देंगे, आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। और नीचे हम इसमें आते हैं तो इसमें हिंदी में आपको इसको रीड कर सकते हैं कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है, इन सभी डिटेल्स को इन्होंने बताया है। आगे इसमें देखते हैं, इसमें माइनिंग सरदार के लिए बताया गया है कि क्या मेरिट है वो रही है, कट ऑफ है वो क्या रही है। तो इसमें बताया गया है कि एस सी कैंडिडेट है, इसके सत्तानवे नंबर आए हैं। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं इसकी कट ऑफ है वो भी आप पता लगा सकते हैं कि क्या कट ऑफ इसमें रही है। कुल तैंतीस स्टूडेंट्स को, सॉरी तैंतीस से ज़्यादा है इसमें, आप देख सकते हैं टोटल छिहत्तर और फिर ये माइनिंग सरदार के टोटल स्टूडेंट्स हैं, इनको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया है, आप इनको देख सकते हैं। टोटल दो सौ सतहत्तर स्टूडेंट्स को माइनिंग सरदार में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया है। इसी प्रकार इसमें और भी सर्वेयर की जो पोस्ट है माइनिंग में उसके लिए भी बताया गया है कि किन किन स्टूडेंट्स को इसमें बुलाया है। टोटल इक्कीस स्टूडेंट को इसमें बुलाया है। तो ये हो गया माइनिंग सरदार। अब हम देखते हैं पैरामेडिकल कैटेगरीज का जो आया है उसमें क्या क्या स्टूडेंट्स को, किन किन स्टूडेंट्स को बुलाया है। आप इसमें देख सकते हैं अपना रोल नंबर मैच करवा कर आपका मिलता है तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एलिजिबल हैं। तो डियर फ्रेंड्स ये देख सकते हैं आप, ये नोटिस है, ये पैरामेडिकल कैटेगरीज का जो पैरामेडिकल स्टाफ की जो वैकेंसीज थी उनके लिए प्रोविजनली शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट है, उनकी लिस्ट इसमें बताया गया है कि इसमें इसका भी जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो 21 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर के बीच इनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करवाया जाएगा। वो इसका जो वेन्यू दिया गया है कि ऑफिसर्स क्लब होना एनसीएल हेडक्वार्टर सिंगरौली, वहाँ पर इसका जो होगा इसमें डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन।
आगे इसमें सभी डिटेल्स उसी प्रकार से बताई गई हैं कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स इसमें साथ आपको लेकर जाना है। आप इनको रीड कर सकते हैं अगर आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एलिजिबल हैं तो। आप इन सभी डॉक्यूमेंट्स को रीड कीजिए और उसके बाद यही डॉक्यूमेंट्स आपको सेम टू सेम लेकर जाने हैं। इनसे कम और सर्टिफिकेट आपको डॉक्यूमेंट्स है कोई भी इसमें नहीं चलेगा, आपको सभी डॉक्यूमेंट्स हैं ये लेकर जाने हैं, ओरिजिनल लेकर जाने हैं। और इसमें बताया गया कि रोजगार अधिसूचना क्रमांक एनसीएल सिंगरौली इसमें दिया गया है, एक क्रमांक नंबर दिया गया है। तो इसमें विभिन्न पैरामेडिकल संवर्ग के पदों के चयन हेतु गठित चयन समिति द्वारा मूल दस्तावेजों के आधार पर योग्यता का निर्धारण करने हेतु उम्मीदवारों की अस्थायी व संक्षिप्त सूची जारी की जा रही है। इसमें ये अस्थायी सूची है, तो इसमें आप देख सकते हैं ये कब होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। और आगे इसमें लिस्ट दी गई है पूरे टोटल स्टूडेंट्स की। और इसमें जो क्वालिफिकेशन थी वो बताई गई है कि स्टाफ नर्स के लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए थी, ये डॉक्यूमेंट्स आपको इसमें लेकर जाने हैं। स्टाफ नर्स में मिनिमम क्वालिफिकेशन थी वो टेन प्लस टू, साथ में A grade nursing diploma certificate होना चाहिए आपके पास थ्री इयर्स का, और साथ में candidate must have valid registration for the any state nursing council. Nursing council कोई सी भी कोई भी स्टेट में आपको नर्सिंग काउंसिल में आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। और ये सभी डॉक्यूमेंट्स तो आपको लेकर ही जाने हैं। इसी प्रकार फार्मासिस्ट और टेक्नीशियन, पैथोलॉजिकल, रेडियोग्राफर, इनके लिए भी इन्होंने अलग अलग से बताया है, इन सभी को आप रीड कर सकते हैं। और आगे इसमें बताया गया कि स्टाफ नर्स है उसके लिए कितने कैंडिडेट को इन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया है, आप देख सकते हैं पूरी लिस्ट है इसमें बताई गई है। इसी प्रकार फार्मासिस्ट ट्रेनी के लिए है, सभी जो कैटेगरीज पोस्ट थी पैरामेडिकल की उन सभी के लिए इन्होंने जो अस्थायी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो सूची है वो इन्होंने जारी कर दी है। आप इसको ऑफिशियल साइट पर जाकर देख सकते हैं और हमारे जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ भी हम इसकी पीडीएफ है वो डाल देंगे, आप वहाँ से जाकर इसको चेक कर सकते हैं कि आपका नंबर आया है या नहीं है। तो डियर फ्रेंड्स, ये थी एक छोटी सी जानकारी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उनके पास भी ये न्यूज़ पहुँच सके। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।